नमस्कार, राशी चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ प्रवेण मिस्र। आए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा, सबसे पहले बात आज के पंचान की। 13 नॉम्बर 2023 दिन सोंबार, कार्तिक मास चल रहा है, क्रश्न पक्ष है, हमावश्य अतिति रहेगी, दो पहर दो बज कर 56 मिनट तक फिर प्रतिपदा अतिति शुरू हो जाएगी, विशाखान चत्र है, चंद्रमा तुला राशी में रहेंगे, रात को 9 बज कर 18 मिनट तक फिर ब्रश्चिक राशी में प्रवेश कर जाएंगे, भगवान शूर तुला राशी में बिराजमान है, आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा, सुबह 11 बज कर 44 मिनट से, दो पहर 12 बज कर 27 मिनट तक, राहुकाल का समय होगा, सुबह 8 बज कर 3 मिनट से, सुबह 9 बज कर 23 कारे छेत्र में सफलता आपको मिलेगी, आपका उत्साह बढ़ेगा, प्रापर्टी से सम्बंधित बड़ा फैसला आज ना करें, शुबरंग होगा केसरिया और उपाय, भगवान शिव को जल और दूद से अविशिक कराएं, ब्रश राशी, परिवार में सुख बढ़ेगा, सिक्षा के छेत्र में सफलता मिलेगी, प्रापर्टी से सम्बंधित लाब होगा, बाणी का प्रियोग सोच समझ कर करें, शुबरंग सफेद, उपाय, किसी गरीब को आठे का दान करें, मिथुन राशी, किसी को पैसा उधार ना दे, लोगों से उलजने से बचे, रुके विवे काम पूरे होंगे, विनम्मर व्योहार रखने से फाइदा होगा, शुबरंग सिल्वर कलर, उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें, करक राशी, सिख्षा के छेत्र में सफलता मिलेगी, धनलाव की आउसर प्राप्त होंगे, सेहत को लेकर चिंता रहेगी, अपनी योजनाओं को लागू करने का समय है, शुबरंग क्रीम, उपाय, भगवान शिव की आरती करें, सिंग राशी, नेगेटिव विचारों से बचें, मेहनत का अच्छा फल मिलेगा, आपके काम की सराहना होगी, नौकरी में उन्नती के योग है, शुबरंग, हलका लाल, उपाय, ओम नमा शिवाय का 108 बार जाप करें, कन्या राशी, तेजी से काम करने का दिन है, धनलाव के नए आउसर मिलेगे, विदेश यात्रा का योग है, नए लोगों से मिटिंग होगी, शुबरंग, सफेद, उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें, तुला राशी, वानी का प्रियोग सोच समझ कर करें, परिवार में सुक्षान्ती बढ़ेगी, आफिस में काम को लेकर व्यस्त रहेगी, कोई भी काम जल्दवाजी में करने से बचें, शुबरंग, गुलाबी, उपाय, दुरगा जी की आरती करें, ब्रिश्चिक राशी, मन की चिंता दूर होगी, धन निवेश से लाब होगा, रिष्टेदारों से संबंध सुधरेंगे, पैसे से जुड़ा फैसला सोच समझ कर करें, शुबरंग, हलका लाब, उपाय, शिवजी को बेल पत्र अर्पित करें, धनुराशी, हर काम सोच समझ कर करना होगा, अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी, आफिस में सहियोग्यों से मदद प्राप्थ होगी, संतान की सेहत को लेकर चिंता रहेगी, शुबरंग, हलका पिला, उपाय, भगवान शिवजी की आरती करें, मकर राशी, करियर पर ध्यान देने का समय है, धन की प्राप्ति होगी, पुरानी योजनाओं पर फिर से काम शुरू होगा, अपनी सोच को पॉजिटिव रख कर फैसला करना होगा, शुबरंग, केसरिया, उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें, कुम्भराशी, नेत्र तुछमता आपकी और बढ़ेगी, नई नोकरी का ओफर मिलेगा, परिवार के सहयोग से काम बनेगे, नकर आत्मक सोच से बचना होगा, शुबरंग, सफेद, उपाय, भगवान, क्रश्न की आरती करें, मीन राशी, मीन राशी वालों को भागे का सपोर्ट मिलेगा, मेहनत को बढ़ाने का समय है, अपने विचारों को इस पस्ट रखना होगा, लंबी दूरी की यात्रा का यूग है, शुबरंग, हल्दी जैसा पीला रख, उपाय, किसी गरीब को फल दान करें, राशी चक्र में आज बस इतना ही, कल फिर होगी आप से मुलाकात, आज जिन लोगों का जनम दिन है, उन्हें जनम दिन की बहुत-बहुत शुब कामना है, आपका आने वाला पूरा साल बहुत अच्छा भी थे, नमस्कार आस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब, डाउनलोड कीजिए आस्टो तक आप और चिटकी में जड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से